शुल्क के।
अगर आपके इरादे हैं बड़े तो तुरंत defence Adda247 को सब्सक्राइब करें।
अगर उड़ना।
तो सभी को जय हिंद। I welcome you all on the platform of Defence Adda247 and I wish all my countrymen the 73rd Republic Day. तो आप सभी का welcome है defence Adda247 पर और आप सभी को 73वें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। ध्यान रखिएगा, गणतंत्र <clears throat> जो हमें डिनोट करता है, जो हमको रिप्रेजेंट करता है कि ये जो हमारा ग्रेट कंट्री है, हमारी जो ये महान देश है हमारा, ये इसमें जो अल्टीमेट पावर है, इसमें जो अल्टीमेट शक्ति है वो किसके पास है? We the people of India के पास है। तो I salute all my countryman for this important day. और साथ ही साथ हमें अपनी सशस्त्र सेनाओं, arm forces, army, navy, air force, paramilitary forces, police services and any other security services के सभी जितने भी हमारे ऑफिसर्स हैं और सैनिक हैं, उन सभी को अपने defence Adda247 की तरफ से बहुत बहुत सारा आपको रिस्पेक्ट कि आप अपने आप को सेल्फ, अपने आप को डेंजर में रखते हैं हमारी प्रोटेक्शन के लिए। तो सभी का welcome है। साक्षी उपाध्याय, कनिका वर्मा। तो republic day इस दिन सुबह साढ़े दस बजे, अभी साढ़े दस बजे परेड भी शुरू होएगी, उससे पहले मैं अपना सेशन को खत्म करूँगा। सबसे पहले तो आपको ये बता दूँ, साढ़े दस बजे ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी 1950 को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इंप्लीमेंट किया गया था। अब इसकी जो इंप्लीमेंटेशन है उसमें एक कमेटी थी, ड्राफ्टिंग कमेटी। उस ड्राफ्टिंग कमेटी में सेवन मेंबर्स थे। उन सेवन मेंबर्स के बारे में आज हम आपको एक छोटा सा क्रिप्स नॉलेज देंगे जो आपके लिए पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का भी काम करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सभी को welcome है। Happy Republic Day Kanika Verma, Sana Khan, Kirti Pandey <clears throat> और बिल्कुल तो सभी को जय हिंद। ये कीर्ति पांडे शायद हमारी कीर्ति मैम लगती हैं और साक्षी उपाध्याय। तो सभी को welcome है। चलिए शुरू करते हैं। तो आज मैं आपके सामने दो ग्रेट पर्सन्स के बारे में डिस्कस करूँगा, डॉक्टर बी आर साहब, बाबा साहब bhimrao ambedkar and N Madhava Rao. Total आपका कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में सेवन मेंबर्स थे, उनके बारे में हमको बताएँगे। और ध्यान रखिएगा आज हमारे आने वाले सेशन भी इस पे ही बेस्ड है। और शाम को चार बजे कीर्ति मैम आपके लिए हाईलाइट्स ऑफ republic day क्या आज इंपॉर्टेंट था, क्या चीज हुई है, इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देंगी। तो शाम को चार बजे कीर्ति मैम का सेशन आप लोग सब जरूर देखिएगा। तो <clears throat> इस Republic Day, this Republic Day, let's promise to build a country that will be ideal place to thrive our next generation. तो हमें एक ऐसा देश बनाना है जो हमारी आने वाली पीढ़ियाँ, क्योंकि आप लोग यूथ हो, आप इस देश का भविष्य हो, तो आपको ऐसे भारत का निर्माण करना है जो आने वाले जनरेशन, आने वाली पीढ़ियों के लिए एक बहुत अच्छा रहे, एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से, थॉट पॉइंट ऑफ व्यू से, डेवलपमेंट के बेसिस पे, साइंटिफिक टेम्पर के बेसिस पे एक्सेट्रा। तो इस चीज़ को इस चीज़ को आप कैसे दूर कर सकते हो? इस चीज़ को आप दूर कर सकते हो जब आप सेल्फ इंडिपेंडेंट होंगे, आप सेल्फ आप अपने जो भी आप काम करें, army, navy, air force, government service, private sector, business, banking, insurance, इसमें आप एक्सेल करें, इसमें आप एक्सेल करें और आगे ही आगे बढ़ें। तो doctor B R Ambedkar, doctor B R Ambedkar का जो बर्थ है फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल 1891 को, ओके, फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल 1891 को रामजी और भीमाबाई सकलपाल अंबेडकर के, के यहाँ पर जन्म हुआ था, यानी डॉक्टर बाबा साहब bhimrao ambedkar का जन्म। डॉक्टर बाबा साहब bhimrao ambedkar महार कास्ट से आते हैं, जो महाराष्ट्र में एक लोअर कास्ट मानी जाती है। वैसे इंडियन आर्मी में एक महार रेजिमेंट भी है। महार रेजिमेंट शिवाजी जी के, शिवाजी महाराजा के जी के समय से एक क्या है, सैन्य यानी मार्शल क्लास रही है। तो महार रेजिमेंट से इनके पिताजी का संबंध था और इनके पिताजी हाई पोस्ट रखते थे सूबेदार की महार रेजिमेंट में। इसी वजह से डॉक्टर बाबा साहब bhimrao ambedkar को लोअर कास्ट का होते हुए भी ब्रिटिश स्कूल में पढ़ने का इन्हें अवसर मिला। लेकिन डॉक्टर बाबा साहब bhimrao ambedkar केवल एससी कम्युनिटी या दलित कम्युनिटी के नहीं है, सभी इंडियंस के हैं। एक चीज इनके बारे में आप नोट करिएगा, कुछ लोग इनसे एग्री करते हो, कुछ लोग इनसे एग्री ना करते हो, लेकिन ये ऐसे पर्सन है जिन्होंने कभी गिव अप नहीं किया। हमेशा मैं बोलता हूं ना, जीवन में, लाइफ में कभी भी गिव अप नहीं करना। इन्होंने इतनी एट्रोसिटी देखी सोशल बेसिस पे, इकोनॉमिक बेसिस पे, इमोशनल बेसिस पे, पॉलिटिकल बेसिस पे, but this man doesn't did not give up. इन्होंने गिव अप नहीं किया और इसी वजह से आज हम इनके बारे में आपसे बात कर रहे हैं, ठीक है। इसी वजह से आज हम इनके बारे में आपसे बात कर रहे हैं। सीमा शेट्टी को जय हिंद मैम। तो फोर्टीन ऑफ अप्रैल 1891 को बाबा साहब अंबेडकर का जन्म हुआ था और पूरी इंडिया में फोर्टीन ऑफ अप्रैल बहुत ही पॉम्प एंड शो से सेलिब्रेट किया जाता है। <clears throat> इनके फादर जो थे आर्मी में सूबेदार थे महार रेजिमेंट में, और इसी वजह से इनको स्कूल में जाने का मौका मिला। लेकिन अगेन स्कूल में गए तो वो जो सोशल डिस्क्रिमिनेशन, जिसे हम कास्ट बायसनेस बोलते हैं या अनटचेबिलिटी, इसको इनको फेस करना पड़ा। ये ज़मीन पे बैठते थे, इनको जो पानी भी पिलाया जाता था वो पियोन ऐसे ऊपर जग से करके पिलाता था, अगर पियोन ना आए तो इन्हें पानी पीने को नहीं मिलता था। बट बाबा साहब के पास एक चीज थी कि उन्हें नॉलेज गेन करनी थी, उन्हें एजुकेशन गेन करनी थी, क्योंकि अल्टीमेट वही वो इस बात को समझ गए थे कि अगर मेरे को सक्सेस होना है तो मेरे को इस चीज को बढ़कर आगे बढ़ना होगा। तो वो अपने आसपास जो उनके अवरोध थे, जो ऑब्स्टेकल्स थे, उन पे उन्होंने ध्यान नहीं दिया, उन्होंने अपने एम, अपने फोकस पर ध्यान दिया और उसके लिए उन्होंने हार्डवर्क करा। तो आप लोगों को भी यही है, अगर आप CDS, AFCAT, NDA, Indian navy, X group, Y group, air force, आप जिसकी भी प्रिपरेशन कर रहे हो, सबसे पहले बिलीव इन योरसेल्फ और नेवर गिव अप। बस एक ही दिमाग में होना चाहिए, I want it, I want to achieve it, और मैं इसे करके रहूंगा। यही एक एटीट्यूड होना चाहिए आप सभी के अंदर। आंचल पवार, निकिता भारद्वाज, सीमा, जय हिंद सर, सभी को जय हिंद। तो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर, तो मतलब इनके साथ इतना डिस्क्रिमिनेशन था। खैर ये अपना एक्सेल करते हैं, कहते हैं ना प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती है, तो ये अपनी लाइफ में एक्सेल करते गए। और फिर इनका नाम अंबेडकर कैसे पड़ा? इनके जो टीचर थे, ओके, वो एक ब्राह्मण टीचर थे जिनका नाम था कृष्ण जी केशव अंबेडकर। इन डॉक्टर अंबेडकर का जो गांव है वो है अंबाडवे, ओके, महाराष्ट्र के अंबाडवे गांव से थे और अपना नाम ये अंबाडवेकर लिखते थे। तो इनके जो हेडमास्टर थे उन्होंने अपना सरनेम डॉक्टर अंबेडकर के साथ लगा दिया और वो अंबेडकर नाम आज तक चल रहा है। ओके, हम्म, बिल्कुल। तो 1897 में, ठीक है, अंबेडकर जो है ओनली अनटचेबल थे जिन्हें एनरोल किया गया था एल्फस्टाइन हाई स्कूल में, जहां पर इन्होंने सोशल डिस्क्रिमिनेशन देखा। जब इनकी एज 15 इयर्स की हुई, इनकी शादी करा दी गई रमाबाई से, ठीक है, जो उन जिस क्योंकि उस समय child marriage were common, child marriages were common, तो इनकी भी जो शादी है 15 ईयर की एज में करा दी गई। 1912 में at the age of 21 years, okay, doctor Ambedkar obtained degree of political science from Bombay University. Bombay University से इन्होंने पॉलिटिकल साइंस की डिग्री ली थी। ये डॉक्टर अंबेडकर पॉलिटिकल साइंस के भी स्पेशलिस्ट थे, इकोनॉमिक के भी स्पेशलिस्ट थे, लीगल के भी स्पेशलिस्ट थे और सोशल के भी। इनके पास इतनी सारी डिग्री थी। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इनसे पढ़ा लिखा कोई नहीं था, साफ बहुत है। इसी वजह से गांधी जी ने कांग्रेस, गांधी जी ने, नेहरू जी ने इनको अप्रोच करा था कि आप इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में हमारी मदद करें। और इतना डिस्क्रिमिनेशन फेस करने के बाद भी दिस मैन, इन्होंने जो लॉ बनाया उसमें सबको इक्वालिटी दी, किसी के साथ कोई भी पक्षपात या कोई भी भेदभाव नहीं करा। That is the greatness of man. ध्यान रखिएगा, आपका दुश्मन आप पे 10 बार करे, बट आप अपना ना जो नेचर है काइंडनेस का वो रखिएगा, दुश्मन को भी इज्जत के साथ निभाइएगा। इंडियन आर्मी में ये खास बात है। कारगिल वॉर में पाकिस्तान ने हमारे सोल्जर्स को मल्टीलेटेड कर दिया था, उनकी बॉडी को मल्टीलेट करके हमें वापस दिया था, मगर हमने जो पाकी सोल्जर्स थे उन्हें बिल्कुल जो सोल्जर का या सैनिक सम्मान होता ना उसके साथ दफनाया था। तो कोई अपना कैरेक्टर छोड़े या ना छोड़े, आपको अपने कैरेक्टर में बना रहना चाहिए। तो नेवर गिव अप और बिलीव इन योरसेल्फ, ये एक्चुअली पार्ट होता है आपके कैरेक्टर के। इसे मैं बोलता हूं इंटरनल स्वैग। तो अपने अंदर इंटरनल स्वैग जरूर रखिएगा। तो <clears throat> तो 1912 में इन्होंने इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस की डिग्री ली बॉम्बे से। फिर 1930 में ये कहा जाता है United State at 11.50 dollar per month ठीक है, तीन साल के लिए। ये बड़ौदा स्टेट की ने स्कॉलरशिप मिलती है, वहां पे जाके पढ़ाई करते हैं। और डॉक्टर ambedkar कोलंबिया यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री करते हैं लॉ की, बाद में वहीं से वो डॉक्टरेट इन लॉ। आज तक मैं खुद लॉ स्टूडेंट रहा हूं, हमें पढ़ाया जाता है कि आज तक जो हाईएस्ट मार्क लॉ की डिग्री में किसी पर्सन के आए हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड तो डॉक्टर ambedkar के हैं। कोलंबिया यूनिवर्सिटी बहुत ग्रेट यूनिवर्सिटी है, बहुत बड़ी, हमेशा आपका आप रैंक एंड इंडेक्सेस पढ़ते हो तो उसमें कोलंबिया यूनिवर्सिटी हमेशा नंबर टॉप थ्री में रहती है। तो वहां पर डॉक्टर ambedkar ने अपनी लॉ की पढ़ाई करी थी। और डॉक्टर ambedkar वर्ल्ड के ऐसे पर्सन हैं जिनके सबसे ज्यादा स्टैचू इंडिया में भी है, इंडिया के बाहर भी है। महात्मा गांधी जी के भी हैं, इंडिया में भी है, इंडिया के बाहर भी है, लेकिन उनसे भी ज्यादा किसके, डॉक्टर ambedkar. एक चीज और आपको मैं बता दूं, महात्मा गांधी हमारे फादर ऑफ नेशन है, ठीक है, और हम इन्हें बहुत प्यार करते हैं। लेकिन <clears throat> महात्मा गांधी के साथ कुछ लोग आज हाल फिलहाल के दिनों में देखा उनके अगेंस्ट कुछ बोलते हैं, एक बार इनके अगेंस्ट कोई बोल के दिखाए, आई चैलेंज यू, क्योंकि ये जिस कम्युनिटी के लिए लड़े ना वो इनको भगवान की तरह पूजती है। महात्मा गांधी जी की आप मूर्ति को तोड़ दीजिए, ठीक है, महात्मा गांधी जी की मूर्ति अगर कोई तोड़ दे तो कई लोग उस पर इतना वायलेंटली रिएक्ट नहीं करेंगे या पता भी नहीं लगेगा कि वो टूटी है नहीं टूटी है। लेकिन अगर इनकी मूर्ति को एक बार टच भी कर दिया ये वायलेंट केस हो जाएगा। तो ये चीज होती है, ये है पर्सनैलिटी, ये है बिल्कुल। सभी को हैप्पी republic day. ओके, हाँ बिल्कुल। परेड की स्टार्टिंग देखिएगा तो 1917 में आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो गया था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, उसके बाद इन्हें वापस आना पड़ा और वापस आके ये बॉम्बे के शडयम कॉलेज ऑफ कॉमर्स बॉम्बे में इकोनॉमिक्स के टीचर बन जाते हैं। वहां पर अगेन वही सोशल डिस्क्रिमिनेशन। अब देखिए मैं पढ़ा लिखा हूं, आप पढ़े लिखे हैं, आप लोगों को लगेगा कि ये कैसा, लेकिन उस समय का ये एक थॉट ऑफ माइंड था कि इस तरीके की चीजें होती थी। अगेन ये सोशल डिस्क्रिमिनेशन, स्टूडेंट कहते थे ये क्या हमें इकोनॉमिक्स पढ़ाएगा, ही इज अनटचेबल। मगर जब इन्होंने इकोनॉमिक्स का लेक्चर डिलीवर करने लगा, उनको भी लगा, क्योंकि ज्ञान ऐसी चीज है ना जिसके आगे हर कोई बो डाउन हो जाता, हर कोई नतमस्तक हो जाता है। ज्ञान ऐसी चीज है। जब इन्होंने पढ़ाना शुरू करा स्टूडेंट को वो समझ, तो स्टूडेंट्स के मन में इनके लिए बहुत ग्रेट रिस्पेक्ट आ गई, बहुत ग्रेट रिस्पेक्ट आ गए और इन वो इनको एडमायर करने लगे। वहां पर जो इनके साथ टीचर या फैकल्टी जो वर्क करते थे वो बड़ा इनसे परेशान थे, क्योंकि इन सबको एक ही जगह से पानी पीना होता था। अगेन वही सोशल डिस्क्रिमिनेशन। तो ये चीजें जब चलते रही तो तब डॉक्टर ambedkar के मन में एक थॉट आया कि मैं अपनी कम्युनिटी, जो मेरी कम्युनिटी को बिल्कुल ही सोशली बॉयकॉट करा जाता है, इसके लिए कुछ करूं। तो 1920 में इन्होंने एक वीकली मराठी पेपर शुरू करा और फिर बाद में इन्होंने एक डिस्पर्स क्लासेस ऑफ इंडिया करके एक पार्टी बनाई। फिर आगे ये <clears throat> ना आपके महाराजा ऑफ कोल्हापुर, उन्होंने इनको फाइनेंस करा और ये एलएससी जाता है, लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, जहां पे जाके ये सोशल साइंस की डिग्री करते हैं। लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स जहां पे जाके क्या करते हैं, सोशल साइंस की डिग्री अर्न करते हैं। तो डॉक्टर अंबेडकर ने 1950 में मेजर इन इकोनॉमिक्स ये इन्होंने थीसिस लिखी थी। और आप लोगों को शायद पता नहीं हो, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो 1934 में स्टैब्लिश किया गया है वो इनकी ही इकोनॉमिक्स की थीसिस के ऊपर स्टैब्लिश किया गया है। फिर first thesis Asian Indian commerce, फिर 1916 में दूसरी थीसिस थी नेशनल डिविडेंड ऑफ इंडिया जिसके ऊपर आपका आरबीआई बना है। और फाइनली इन्होंने 1970 में पीएचडी इकोनॉमिक्स करी 1917 में। ओके ओके हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो doctor Ambedkar while practising law in the high court, फिर वो बॉम्बे आ गए और हाई कोर्ट में, और ध्यान रखिएगा महाराजा के कोल्हापुर में इन्होंने एक पीसीएस ऑफिसर है जो आज की डेट में एसडीएम होता है, ये पसमला, इनका पियोन भी इनके साथ <laughs> सोशल डिस्क्रिमिनेशन करता था, वो फाइल इनको दूर से फेंक के देता था। तो खैर अब मैं चाहता नहीं हूं कि मैं बार बार सोशल डिस्क्रिमिनेशन का नाम लूं, लेकिन इनकी लाइफ के लाइफ में इतने इवेंट हुए सोशल डिस्क्रिमिनेशन के कि ना चाहते हुए भी ये वर्ड आ जाता है। तो इसी वजह से 1927 में डॉक्टर अंबेडकर ने एक एक्टिव रोल प्ले करा अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट। सबसे पहला रोल था इनका ड्रिंकिंग वाटर। आपने सॉल्ट सत्याग्रह सुना है, आपने नील सत्याग्रह सुना है, लेकिन कभी आपने महाड़ सत्याग्रह सुना है? महाड़ गुजरात की एक डिस्ट्रिक्ट है। कुत्ता तालाब से पानी पिए, तालाब का पानी अपवित्र या दूषित नहीं होता था, लेकिन एक अनटचेबल अगर तालाब से पानी पी ले या कुएं से पानी पी ले तो वो दूषित माना जाता था। तो डॉक्टर अंबेडकर ने अनटचेबल्स को पब्लिक प्लेस, पब्लिक वेल या पब्लिक टैप से पानी पीने का अधिकार दिलवाया था। ठीक है, पानी पीने का अधिकार दिलवाया था। तो श्रेयांश जय हिंद सर, बिल्कुल कोल्हापुर से हो। और ध्यान रखिएगा 1927 में इन्होंने क्या करा था, महाड़ सत्याग्रह। फिर फिर ये हिंदू टेम्पल एंट्री के अगेंस्ट भी और आ, हिंदू टेक्स्ट जिसे मनुस्मृति है उसके बहुत स्ट्रिक्ट क्या कहते हैं ये प्रोटेस्टर थे और उसकी कॉपीज भी बंद करते थे। फिर 1940 1952 में बाबा साहब ने कंटेस्ट करा इलेक्शंस में, क्योंकि भारत में पहली बार इलेक्शन 1952 में ही हुए थे, लेकिन कांग्रेस के कैंडिडेट से ये हार गए थे। और नेक्स्ट जो इलेक्शन था वो 1957 में होने थे, लेकिन 1956 में डॉक्टर अंबेडकर का महापरिनिर्वाण हो गया था।
तो ये राज्यसभा के थ्रू आपका इंडियन पार्लियामेंट के मेंबर बने थे और भारत के पहले लॉ मिनिस्टर भी थे। फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1947 को first prime minister of India Pandit Jawaharlal Nehru ji, another great person, Jawaharlal Nehru ji भी बहुत ग्रेट पर्सन थे। उन्होंने उन्हें को पता था कि भाई अगर इंडिया के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का अगर किसी को जिम्मा दिया जा सकता है तो वो एक ही पर्सन है, डॉक्टर बाबा साहब bhimrao ambedkar. तो ये पहले लॉ मिनिस्टर बने और ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त 1947, ये ध्यान रखिएगा, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त 1947 को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के क्या बनते हैं, चेयरमैन, जिसने इंडिया के लिए कॉन्स्टिट्यूशन को फॉर्म करा था। और कॉन्स्टिट्यूशन जो है डॉक्टर ambedkar की गाइडेंस के अंदर ही बनाया गया, इसी वजह से maker of Indian constitution doctor bhimrao ambedkar को कहा जाता है। फिर इतना जीवन में सोशल डिस्क्रिमिनेशन फेस करने के बाद भी जितना इन्होंने करा है वो किसी जादू से कम नहीं है। कई सारी फीमेल्स हैं जो डॉक्टर ambedkar के अगेंस्ट बोलती हैं, बोलती होंगी या बोलती हैं, उन्हें मैं बता दूं कि डॉक्टर ambedkar ने हिंदुज्म में पॉलीगैमी यानी एक हस्बैंड मैनी वाइफ्स के कंसेप्ट को जो अबॉलिश करवाया था वो डॉक्टर ambedkar, जो महिलाओं को अधिकार दिए थे पुरुषों के बराबर आने के, that person is doctor bhimrao ambedkar. Maternity benefit relief, अगर कोई स्त्री मातृत्व को अपनाती है तो चाहे प्राइवेट सेक्टर में चाहे गवर्नमेंट सेक्टर में, उसे पेड हॉलीडे होता है, that is doctor Baba Saheb bhimrao ambedkar. Hindu marriage act, that is Baba Saheb Ambedkar. Girls की एज 18 इयर्स, और अगर कोई हिंदू हस्बैंड दूसरी शादी करता है वो इलीगल मानी जाती है, that is Baba Saheb bhimrao ambedkar. तो bhimrao ambedkar जी के बारे में तो क्या कहा, लेबर लॉज गरीबों के लिए कोई उनका एक्सप्लॉयटेशन ना कर सके, लेबर लॉज बने, हफ्ते में छः दिन, दिन में आठ घंटे, उससे एक्स्ट्रा काम कराओगे तो वो आपको उसका एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो इन्होंने एबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, किसी भी टाइप का डिस्क्रिमिनेशन, आप पढ़ते हैं ना article 15, state shall not discriminate any citizen on the basis of religion, race, caste, sex and place of birth. Okay, economic and social right for women, जो मैंने बताया, economic and social right for women. Okay, jobs member of schedule caste, जो रिजर्वेशन है, कई लोग रिजर्वेशन के अगेंस्ट बोलते हैं, I know उनके अपना थॉट ऑफ माइंड उनका सही होता है, मैं गलत नहीं कह रहा उन्हें, लेकिन इंडिया में जो रिजर्वेशन दिया गया है, पहली बात वो इकोनॉमिक बेसिस पे नहीं दिया गया है, वो सोशल बेसिस पे दिया गया है। ओके, डॉक्टर babasaheb ambedkar एक एसडीएम या पीसीएस की पोजीशन पे थे, लेकिन तब भी उनका प्यून उन्हें फाइल फेंक के देता था, तो ये due to the that caste is mind. तो वो चीज़ जब तक इंडिया में है तब तक रिजर्वेशन रहेगा, और आने वाले 50 सालों में रिजर्वेशन धीरे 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 अपने आप ही एलिमिनेट होता जाएगा, ध्यान रखिएगा।
और इनके बनाए कॉन्स्टिट्यूशन को ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर 1949 को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने क्या करा था, अडॉप्ट करा था। इकबाल शेख सर को जय हिंद। इकबाल शेख सर हमारे जो है इंडियन एयरफोर्स की सर्विस में है और बहुत ही बेहतरीन और उम्दा इंसान है। कभी भी आप इनसे बात करें आपको बहुत मोटिवेट करते हैं ये। तो इकबाल शेख सर को सभी लोग जय हिंद जरूर करेगा। ओके, अच्छा, लास्ट में इनकी वाइफ की जो डेथ है ना 1915 में ही हो गई थी, कम उम्र में ही हो गई थी। फिर आ, आगे चल के डॉक्टर बाबा साहब ambedkar, सावित्री, डॉक्टर सावित्री कबीर, ये डॉक्टर थी जो बाबा साहब जी की <clears throat> को देखते, क्योंकि इतना ये एग्जॉस्टिव काम करते थे कि इनको लैक ऑफ स्लीप, डायबिटीज की बीमारी हो गई थी, तो उनकी ट्रीटमेंट के लिए उनसे मिली थी। अब बाद में इनकी लास्ट में ये जीवन संगनी बनी थी। और ध्यान रखिएगा, <clears throat> डॉक्टर बाबा साहब ambedkar ने ये कहा था कि भाई मैं पैदा तो हिंदू हुआ था, क्योंकि वो हिंदुइज्म के इस कास्ट बायसनेस से बड़ा त्रस्त थे, पूरे थ्रू आउट लाइफ आया है। तो लास्ट में जाके इन्होंने बुद्धिज्म को अडॉप्ट करा था और बुद्धिज्म को इन्होंने अपनी जो डेथ है मेरे ख्याल से उससे दो तीन या चार महीने पहले अपनी और अपनी वाइफ के साथ इन्होंने बुद्धिज्म को अडॉप्ट करा था। इनकी वाइफ डॉक्टर सावित्री कबीर की डेथ 2003 में ही हुई है और <clears throat> इन्होंने अपने जितने भी फॉलोअर्स के साथ बुद्धिज्म को अडॉप्ट करा था, क्योंकि बुद्धिज्म जो है ना रीजनिंग बेस्ड रिलीजन है, ठीक है। इसमें किसी टाइप का डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, किसी भी टाइप का कोई सुपरस्टिशन नहीं है, बस आत्मा, आत्मा का कंसेप्ट नहीं है, मतलब अपना सेल्फ कंट्रोल और सेल्फ सेटिस्फैक्शन इस पे बिलीव रखते हैं। और गौतम बुद्ध कोई भगवान नहीं है, as you know that Gautam Buddha ने कहा वो एक मार्गदर्शक है जो आपको सही रास्ते पे ले जाने की बात करते हैं। <clears throat> ओके, हम्म, और सिक्स्थ ऑफ दिसंबर 1956 को डॉक्टर बाबा साहब bhimrao ambedkar का महापरिनिर्वाण दिवस मनाया जाता है। तो ये थी मेरी तरफ से छोटी सी एक नॉलेज या श्रद्धांजलि या इनके बारे में, क्योंकि इनके बारे में मैं बात करने के लिए इतना छोटा इंसान हूँ कि बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये, ये तो बहुत बड़ी एक हस्ती है। अच्छा, ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के चेयरमैन थे। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इनके साथ प्रधान शिरोमणि श्री नायापति माधव राव भी थे। ये एक सिविल सर्विस ऑफिसर थे, ठीक है, ये एक सिविल सर्विस ऑफिसर थे। और आपके ये जो आप इमेज देख रहे हो ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में आपके सेवन मेंबर्स थे। एन माधव राव, मोहम्मद सादुल्ला, ये आपके आसाम के पहले प्राइम मिनिस्टर थे, पहले चीफ मिनिस्टर नहीं, गवर्नर प्राइम मिनिस्टर होता था nineteen thirty seven। Doctor Baba Saheb Ambedkar, Iyengar साहब, तो इनके बारे में अभी आपके जितने भी है Gopal sir, Sahil sir, Kirti ma'am, सब इनके बारे में अब आप, आज आपको इंफॉर्मेशन देने वाले हैं, ठीक है। आ, ये एन माधव राव का जो बर्थ है वो आपका मद्रास स्टेट में हुआ था और ये एक सिविल सर्विस ऑफिसर थे और कॉन्स्टिट्यूशन के मेकिंग में इन्होंने जो कहा था वो जो विलेज पंचायत का जो कंसेप्ट और फेडरलिज्म का जो कंसेप्ट है वो एन माधव राव की ही देन है हमारे indian constitution में। ओके, हम्म, तो आई होप आप सभी को ये इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो। सेशन को शेयर जरूर करेगा, लाइक जरूर करेगा और ध्यान रखिएगा आज एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जब परेड खत्म हो जाए तो दो बजे defence adda पे आना। ध्यान रखिएगा, कर्नल संजीव सिरोही ये एक एक्स आर्मी ऑफिसर है और I failed three times in NDA और इनके साथ एक बहुत ही स्पेशल इंटरव्यू है, इसको जरूर देखिएगा, मोटिवेट होइएगा, क्योंकि जो गलतियां हैं ना वो इंसान को सीख भी देती है। तो ये आपको कुछ ऐसी नॉलेज इंपार्ट करने वाले हैं जो आपके लिए लाइफ चेंजिंग होएगी। तो दो बजे defence adda 247 पे जरूर मिलिएगा कर्नल संजीव सिरोही से। ये आपके साथ एक कुछ एक बहुत हेल्दी कंजर्वेशन करने वाले हैं, तो उसको जरूर ध्यान रखिएगा। एंड फिर शाम को चार बजे आपकी कीर्ति पांडे मैम आपको क्या हाईलाइट्स ऑफ republic day की, आज republic day में ऐसा क्या खास है इसके बारे में बताएंगी। तो जवानों, आज के लिए मेरी तरफ से सभी को जय हिंद और आज का दिन पूरे हर्ष और उल्लास के साथ मनाइएगा, परफेक्ट तरीके से मनाइएगा, परेड को देखिएगा अच्छे से। और मैं आपसे कल के सेशन में परेड के ऊपर क्वेश्चन भी पूछूंगा, देखूंगा कि आप लोगों ने कितने ध्यान से देखा है। तो सभी को बिल्कुल जय हिंद, जय भारत और भारत माता की जय और वंदे मातरम। God bless you all.